हाँ जी बेटा जुदो मैंने तो अनुग क्रेक्टरस्टेक्स करवाईयां सी ना फोटोन्स दियां उद्धू पहला मैं तो अनुग इंट्रोडक्शन देती सी ड्यूल नेचर ओफ रेडियेशन दिया ना तो देखो आपानुपता है विजड़ा अपना यूनिवर्स है इस क क्या ने स्वडेक्स दियां सी ड्यूल नेचर हुंदा क्याया इकणे सी ड्यूल नेचर की किया ने क्या सुडेक्सि बेटीशन विजडे अस वसी दो ओगी थे मतलब लाइट बिहेव ऑसवैव यूजर पाटिकल इस नोन अच दियोड़्िक ट्रीक है विजडों कोई लाइ बעם ने पटिकली तरहा वीप करूगी आँपकर जो बोल दीयाे गी बोल दीयाँ ड्यूर्म नीच्छर ओफ मैटर वेवजा फिटल नीच्छर अफ ड्यूर्डेियाशन द्यूर्ट ग्रियाशन अफिल यूजर ऊपकोवज़ अर्यूर्यe खिलमा रादियश्यूर्य न्वों म आफ्टर नाइंटीन हंडर्ड एक गल्ड प्रूव होगी सी भी मैटर है जो डियूल नेचर एज वल एज रिडिशन है मतलब जे जडे मैटर है इस में मतलब मैटर एंड रिडिशन दोनों की नेगे भी मतलब जे पर मुमेंटम दे मास नू मेजर कर सक दिया नाल दी नाल उस मैटर दे विवलंध एन फ्रिक्वेंशी नू भी मेजर कर सा ले जे ए नीगा मिजे अपर मुमेंटम दे मास नुझ शो डिया जो डियूल नेचर एगल प्रूव होगी सी जे उनने की क्या सी वी जे न कोई वी रिडिशन हां बच dual nature, मतलग it possesses wave as well as particle, मतलग जड़ा अपना universe is composed of radiation as well as matter, ठीक है, विज़े अपा matter दे विच इनना नू मेजर करांगे, नागी ना इनना नू भी मेजर करांगे, matter has dual nature as well as radiation has also dual nature, समाध आगी, क्यों, क्योंकि उनने की क्या सीगा, डी ब्रॉगली ने की conclusion करती सी, आज अपार डी ब्रॉगली सर्चिंग करांगे, डी ब्रॉगली की क्यांदा सी, डी ब्रॉगली ने एंड ते एक conclusion करती सी, जेड़ा वी कोई पार्टिकल मूव कारेया हुगा ना जेड़ा वे कोई पार्टिकल मूव कारेया हुगा ओधा हमेशा ही ड्यूल नेचर हुगा मतलब जेड़ा पार्टिकल मूव कारेया हुगा दा वेव असोसेटेड विद मूविंग पार्टिकल is known as matter wave मतलब वो पार्टिकल दा जड़ा नेचर हुगा वो ड्यूल नेचर हुगा मतलब जदो हो मूव कर रहा हुगा एमें मूव करूगा ता हो वेव दी तरह वी एफ करूगा जदो हो एक मतलब सक्रीन दे जाके स्ट्राइक कर गया देन उस टाइम की तरह वी एफ करू पार चाहिए जड़ी भी मूविंग बेव मूविंग पार्टिकल और नाड़े तरह मूव कर रहे है वेव एस्येटेड जदो हो स्ट्राइक कर गया अन्द सक्रीन दान हो कितरा वेव करूगा पार्टिकल दितरा विएव करूगा समझागी गल मेरी क्लियर हो या हुग मैं तो न किन्राःच्व प्रिया जिन्ना दे तरूं आप कर नूट करने देख फैरली गल्दर भी किड़ी थूं आप वेव नेचर चकका साधिया, किड़े-किड़े फिनोमेना नहींगे आपा इंट्रफेरेंस पड़ांगे डाइफ्रेक्शन एंड पॉलराइजेशन अफ द लाइट वैसे इमें जड़े टॉपिक्स होनगे जड़े फिनोमेना होनगे इमें आप्टेक्स दे विच करवांगे जो तो आपा सेक्सु यूनेटी करांगे फोट पार्टिकल नेचर तो आणयों पथा लागे होना मैंने प्रूब्ही प्रोब्भी करवाया फोटोईलेक्टरिक इफ्ट्रो खोटोईलेक्ट्रीक और एक कॉम्टन इफ्ट्रोविक्स में तुसी प्रिविस क्लास्डे देवीचे पढ़े हो एंदे दुआरा सेम एस देट फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट ये कॉंप्टन इफेक्ट भी इनने द्वारा अप्पां की कर सकते हैं जेडि अपनी लाइटा ओधा पार्टिकल नेचर शोग कर वा सकते हैं समझागे करल मेरी फिनोमीना याद कर सकते हो तुसी भी रेडियेशन दा वेव नेचर थू इंट जेडा भी वेव मूव कर रही होगी ओहो वेव दितरा भी वेव करूगी जदों पार सक्रीन ते स्ट्राइक कर गी ओ कितरा वेव करूगी पार्टिकल दितरा भी वेव करूगी ठीक है वीटा ता आज जेपा एनो ही प्रूफ करांगे ठीक है जी देखो डी ब्रागली हाइ एपपोथेसेस जा फिर मेटरवेवस, मेटरवेवस केडिया होंगे ने मुविंग वेवस होंदी याने वेव ऐसोसेटेड विद्ध मुविंग पार्टिकल इस नोँण अज मैटरवेवस और जडी वेवलेंथ उनन नाल ऐसोसेट होंदी या that means this is known as D Broglie wavelength जा फिर D Broglie wavelength बोले आगे समझ आगी मेरी गान ता उने केड़ा फिनोमेन इत्ता सी उने इत्ता सी अपन्नों derivation दिती सी भी जड़ी wavelength होगी D Broglie wavelength moving particle दी H upon MB मतलब हो चार से depend ने गरोगी ना हो nature of the particle depend करोगी हो किते depend करोगी mass of the body, mass of the radiation and the velocity of the radiation समझ आगी मेरी और में दुबारा एक बार दस देंगे जेड़ा भी moving particle है ओहो sometime wave दितरा भी हेव करूगा moving particle जदो rest दे विच आगया देनो कितरा भी हेव करूगा particle दितरा भी हेव करूगा ठीक है wave associated with moving particle is known as matter wave as well as D Broglie wave okay वेड़ा जेड़ी wavelength जेड़ी wavelength जेड़ी वेवलेंगे आप प्रूव करांगे एनू कि में प्रूव करूव करूगे देखो आवली energy आप फाइंड आउट कर सकती है E is equal to H new कार चुक्या ना E is equal to energy of the photon जेड़ा आप इंसिडेंट करवानने हुन्या E is equal to H new कार चुक्या आप पिछली topics देविच हाना जा फिर आप में आइंस्टाइन दी एक्वेशन भी तो आप दो सिसी E is equal to mc square दो सिसी ना में आइंस्टाइन दी एक्वेशन E is equal to mc square जेड़ा आप मोमेंटम क्योंकि आपने क्यासी भी moving photon कोल एनर्जी भी होनी चाहिए यह तेयोदे कोल मोमेंटम भी होना चाहिए आपने जड़ा कड़ियां सी हाना दोन्नों energies आगियां दोन्नों पकी कारदाने एक्वेट करोंगे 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 जदों एक्वेट करोंगे जा फिर तुसी ने तो मास काड़ साधियों मास काड़ लो E upon c square is equal to m आगे m एननु तुसी मालनो 3 equation हाना ते अपनु पता है जड़ा अपने कोल मोमेंटम होना अपनु पता है जदों आपने कोल मोमेंटम मास इंटो विलोस्टी हाना जब एर मास दी वेल्यू किया गी M मास दी वेल्यू किया अपने कोल M आगे अपने कोल हाना मास दी वेल्यू किया अपने कोल M and velocity वेल्यू किया अपने कोल C होन M दी वेल्यू में कि थो कड़ दूंगी देखो त्या अनल देखो E upon c square is equal to m लिखले in the third equation और E is equal to H new, भी लिख है मैंने value equation चे, पहली equation तो तीसरी equation दे विछ E दी value पुट करदूंगी, तक की आगे मेरी कुल H new Y C square is equal to M आगे, जड़ी आवली value है, H new Y C square is equal to M, एमेरी पुट करदूंगी, समध आरी ने बिटा, C null C cut गया, H new Y की आगे, C मतलब A value आगे, अपने equal की द value हागे, momentum दी value हागे, P is equal to H new Y C आगे, जड़ी आपनों लिख सागते हैं, अपनों पते हैं, B lambda अपने कुल कीमदा अपने formula कित्ता सी गा, केड़ा formula कित्ता सी आपने, new is equal to C upon lambda, कित्ता सी न, new is equal to C upon lambda, हाना, जड़ी आपना आवली चीज बना सकते हैं, तो new upon C, किमना मांग new upon multiply हो, और एदर आगे हो जगा, divide is equal to 1 upon lambda, जब फिर अपने को लागे, C upon lambda, C upon new is equal to किया गया, lambda आगे, अगे, हुन मैंनों उल्टा सकते हैं, न, मैंनों लिख सकते हैं, H upon C upon new लिख सकते हैं, हाना, C upon new न, मैं की लिख दूंगी, lambda, तब P is equal to H upon किया गया, समद आगे, P is equal to किया गया, H upon lambda आगे, जब फिर किलिख साथिया, lambda, lambda is equal to H upon P, P अपनु पता momentum हुनद है, किलिख साथिया, H upon M V लिख साथिया, समद आगे, lambda is equal to किलिख साथिया, H upon M V लिख साथिया, देखो, अपने को लो इही चीज़ प्रूफ कर नी सी, प्रूफ होगी, lambda is equal to H upon M V, प्रूफ होगी, मतलब यह जब लिख साथिया, lambda is equal to H upon M V, for the material particle, for the moving particle, moving particle, the lambda आगे, H upon M V, समद आगे, गल मेरी, क्लियर होया, एक में तो नो more points दास दिया, इदे नाली, B, जेगा अपने को लामडा, it is inversely proportional to V, it is inversely proportional to V, मतलब जे अपना particle, move, तेजी नाल का रहे है, मतलब faster move का रहे है, then उदे जेडी wavelength होगी, हो small होगी, क्योंकि these are inversely proportional to each other, जे मेरे कुल आ body जादा है, एधी value जादा है, एधी value तो कट होगी, मतलब जे मेरा particle, slow move का रहे है, बेवलन्द जादा होगी, जे जादा move का रहे है, बेवलन्द की होगी, कट होगी, होना आगे, अपने को लामास दिगा, ओभी अपने को लिए अपने को लिए, जोदो अपने प्रूब होगी, मतलब जेडी अपने को ला, moving body है, ओचार्स दे डिपैंड ने करूगी, ना nature दे डिपैंड करूगी, ना मास दे डिपैंड करूगी, ना ही nature दे डिपैंड करूगी, समध आगी जे ना ही चार्स दे डिपैंड करूगी, ना ही nature दे डिपैंड समधागी पिट्वा इदे नाल आ है मैं तो नो एक पॉइंट हो विदास दिया है जैदिए डी ब्रोग्ली वेव्ज हुं दिया हुआँ तरो अपने को चार्ज होगा और मगनाटिक फिल्ड भी विद रिस्पेक्ट टू करण्ट पर दिया ने बट इस करके डिप रॉंगली वेव्ज हों दिया ने अपने को लिक नंबर दे कोशन्स आंदे नो देवी चाहिए जां पुच्छेया यां दिया ओके बटा समय आगी कल मेरी क्लियर होया हून उस तो बाद आपकरांगे एदे नाल वाली टॉपिक अ उस तो बाद आपकल नू डिसकस करांगे वी डिव रोग ली इतना रिलेशन फ फैनल एक्ट्रोन के में फाइंड आउट कर सकते हैं यह पर फाइंड आउट करांगे नेक्स्ट वीडियो दिविच ओके बेटा थैंक्यू